नमस्कार स्वागत आपका विशेश में मैं हूँ आपके साथ पारूल आज बात करेंगे फंडिंग का सियासी फंडा जो यहां मध्य प्रदेश की ग्रेमंतरी ररुत्तम मिश्वा ने एक बार फैर कॉंग्रेस प्रदेश अध्यक्ष कमलनाथ पर हमला बोला है प्रदेश से करोडों रुपए कॉंग्रेस मुख्याले भेजे जाने पर ग्रेमंतरी ने कहा कि आखर कमलनाथ का सच सभी के सामने आ गया सांथी ग्रेमंत्री ने कमलनाथ की ततकालीन सरकार को सदी की सबसे भ्रष्ट सरकार बताते हुए कहा कि कॉंग्रस और कमलनाथ ने वल्लभवन को दलालू का अड़ा बना दिया था मैला बालवेकास के कुपोशन के पैसे से राहूल का कुपोशन दूर हो रहा था सोशल वेलफ़ेर का पैसा राहूल बाबा की गांधी वेलफ़ेर में जहा रहा था सांथी ग्रेमंत्री नरुतम मिश्चा ने कमलनाथ की तुलना मुहमद गजनभी से की है और कहा कि जैसे विदेश से आए गजनभी ने देश का पैसा लूटा वैसे ही मध्यप्रदेश के गरीबों का पैसा लूट कर कमलनाथ ने जगर्ने पाप किया है आपको बता दें एक रिपोर्ट में खुलासा हुआ है कि मध्यप्रदेश में कॉंग्रेस सरकार के दौरान और अल इंडिया कॉंग्रेस कमिटी के कॉंग्रेस मुख्याले में 106 करोर रुपे की लेंदेन की गई है रिपोर्ट के मुटाबिक साल 2016 से 19 तक के बीच में पैसा कॉंग्रेस मुख्याले भीजा गया जिसके बाद अब आयकर विभाग इस मामले की जाच कर रहा है और आयकर विभाग के पास 408 पन्नों का स्रोथ भी मौजूद है जिसके मुताबिक 13 फरवरी 2019 से 4 अक्टुबर 2019 के बीच 74 करोर 62 हजार रुपे पार्टी मुख्याले भीजे गए वहीं अगस्त 2016 से सतंबर 2016 के बीच 26 करोर 55 रुपे पार्टी मुख्याले पहुचाए गए वहीं अब इस खबर के सामने आने के बाद कॉंग्रेस में हर्कप मच गया है और कॉंग्रेस ने ता सफाई देते नजर आ रहे है हम घथने के बादा बना दीए के देना कमला जी औघ आप माणते ही नहीं थे अब तो खुरासा आप लेगोंने कीया है अब तो मान जा मोगा अन को भी लगता होगा कि खजाना खाली है detention को क्यों अलधता थे कमला जी महला बाल विकास का कुपोसन का पैसा राहूल बावा के कुपोसन की दूर करने पे लगा रहे था सोसल बेल फेयर का पैसा गाधी बेल फेयर में जा रहा था राहूल बावा के बिदे सियात्राओं पे उनकी पे खर्च कर रहे था सिन्दिया जी ना इसलिए अपने आप को लग कर लिया था उस दोर से क्योंगी मातो जी बोली लग रही थी कौन वाई जादा करके देगा गरीबों के खूल पसीने की गारी कमाई जिस तरह से कमलनाद जी ने लूटी है इस मद्द परदेश में और लूट लूट कर जिस तरह से बाहर बेजी है तो महम्मद गजनभी की याद आती है वो गजनभी जो विदेश से आया और भारत का पैसा लूट कर विदेश में ले गया है पूरी जो परिस्तितियां हैं, बरवाद हुई पड़ी है मद्व परदेश की, तो जो लाइन आर्डर का जो काम उनको दायद को सौंपा है, परदेश की जनता जो है, अपने टेक्स के पाइसे में से उनकी तनका निकाल के देती है, उनको इस बात का वो जवाद दें, और पर देश के जाज करने पर गया, और जो लिए तो देखे बड़ा मामला निकल कर सामने आया है, जुसके बाद बीजेपी ने समुद्दे को खेर लिया है, और सांती पूछा है, कि ये पैसा कहां बहुत देना ना ये उचिक चीज थोड़ी है, तो देखे बड़ा मामला नि पर गया, कैसे गया, और इस मामले में नरुता मिश्रा साहब को भी आपने समना, लेकिन कॉंग्रेस की तरफ से भुपेंद्र गुपता साहब कह रहा है कि तथ्या सामने रखिए, समझने की कोशिश करते हैं, हमारे साथ प्रभू पठेरिया जी हमारे साथ एडिटर फून पर असवक्त मौझूद है, प्रफो जी कैसे देखते हैं, इस मुद्दे को एक बड़ी रकम सामने आई है, जो मध्यप्रदेश से कॉंग्रेस मुख्याला फेजी गई थी, और इसमें वो टाइमिंग भी मौझूद है, जब कमलनाथ साहब भी मध्यप्रदेश के मुख्यम जब कमलनाथ मुख्यमत्री थे, इंकम टेक्स भाग में कई करीबी लोगों के यह चाते मारे थे, दिल्ली में भी चाती की करवाई भी थी, उनके जो कमलनाथ के सलाकार है, जो लंबे समय तक उनके नेस्ते और सची हुरह है, आरके मिग्लानी, उनके यहां पर भी चाता आरके मिग्लानी, इसको लेकर आएकर भाग में पुदी चार्च परताल किती, बड़ी लंबी चार्च हुई थी, जो की आरोप लग रहा है, जो भी रकम का लेक किया गया है, कहां तो लेंदेन हुआ कि आरके मुख्यालेश जी गई, तो यह आएकर भाग में जो उनके उनके जो ख़गई कृष्या है, जिए गयरेश जी हुआ है, जो जो कम क्यो का लेकर भाग में और उनके थी, आपके मिथा कर लोगई पानी शी घुटन की आएकर भाग में पैसा। उस पैसे को फिर हो खर्च करते पार्टी कारों के लिए तो क्या उस तरीके से आया या कहीं बिजने साउसे से बंडिंग हुई है या कावलना की मुख्यमांतरिक ने मंदर बदेश के और जैसा कि आरोप लगना है क्योंकि रागने सिक जलने आरोप एक दूसरे पर लगाते है जो आरोप लगना है पोशन के लिए जो पैसा आया था पोशन तूर करने के लिए वो यहां पर दे दिया गया तो यह सब को लाते हैं कंग्रेस को करना चीए अपने बचाव में क्योंकि आयकर बाद अपनी कारवाई आगे बढ़ा चुका है इसके जारे में कंग्रेस के नि तरकार थी और अगर इस समय पर भी कॉंग्रेस मुख्याले में राशी ट्रांसफर हो रही थी तो इसकी तो अलग अलग अकाउंट्स होंगे फिर जाहर है सबाइक तब पारो जी करी तरह के मामले इसमें आएंगे अब एक लंबर टेनियूर जिसमें जरूर बतायागी है लेकिन जो आई करिभाद में जो जाच किती वो उस दोरां थी जब कमला तो खिबाती थी थे उनके जो करीबी लोग है विबन पदों पर मौजूद थे और उसको लेकर है अब जो पुरी रिपोर्ट है दी सामने आएगी तो खुलाता होगा कि क्या आजपा सरकार के रिजिम में पैसा कुछ वहाँ पर आया या कांगरेस की सरकार आने इक पुरी तरह से वहाँ या कुई जो जो कांगरेस की सरकार है ये 15 महीने उस दोरां के ज् टेखनीकल पॉइंट हम समझने की कोशिश करें तो गांधी वेलफेर सुसाइटी के बारे में नरुत्त मिश्रा जी जिक्र कर रहे हैं क्या वाकई उनकी भी अकाउंट का ओड़िट हुआ है उनकी अकाउंट पर नजर रखी गई है उनने खंगाला गया है उसके बाद पता और किया है गलत होगा ये शब लेकिन क्या काला किया है कौन सा काला किया है ये सब खुलासा होना चाहिए वही खुलादा उसमें कहां पैसा आया है कहां गया है कुछी रिपोर्ट है चारसो सचारव पन्ने की रिपोर्ट इसमें सारी चीजों का खुलादा किया गया है तो वह उसके अधार पर रिकारवाई होगी कोई कयास लगा कर आएसे मामले में जो इंकम टेक्स से जड़ा हुआ है, जो बड़े लेंदें से जड़ा हुआ है, उसमें क्या अजबाजी नहीं लगा सब्सक्राइब कि यहां से आया होगा, यहां से क्या होगा। तक आते आते ही एक राशी करोडों की हो जाती है, बताया जाता है कि 14 करोड तो 13 फर्वरी 2019 और 4 अक्टूबर 2019 की बीच ट्रांजेक्शन हुआ है, पार्टी मुख्याले में, यानि हैड़कॉर्टर कॉंग्रिस के जहां पर राहुल जी का भी नाम लिया जा रहा है, गांधी सुसाइटी का भी नाम जिया जा रहा है, कैसे देखने हैं से? जानकारियें चाहिए होंगी, वो उन जानकारियों का जवाब देंगी, हर राजनेतिक दल इस देश में चंदे पर अपने खर्चों का वहन करता है, वो चंदा हर राजनेतिक दल को मिलता है, जो भी चंदा आया है, कहा गया है, कैसा गया है, इस सारा on record है, कॉंग्रेस पार पूछा जाएगा तो जरूर बताएंगे आप सवाल पूछे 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 का तो बता देंगे जरूर एक बात है लेकि जिस तरीके से पार्टी आरोप लगा रही है जनतर के प्रती उस्तरदा इस तरह तो यहाँ पर खुल आसर करना जरूर है जरूर आपको याद होगा जब आपकी सरकार्टी उसी तरह इंकम टेस्ने इरेड मारी दिकए जगह पर उससे निकले हुए मामला अरब उन्हें एक रिपोर्ट सग्मिट किया है उड़ी जरूर इस इस दिखाएंट इरहे है कि 106 करोज ड़े गाए है जा पार्टी के बुजनेस पोफिस जनन आता है उससे आया आया या और जब सरकार के दव्रान अपर उस दव्रां की कोई है जैसा की तो मियसा आ्रोब लगा रहे जब books of accounts हैं हमारे पार्ट और books of accounts को हम submit करेंगे वो करती है और political party इसमें कोई नई और पुरानी भारती जनता party को अब राजनेतिक ग्रेश की भावना से राजनीकी कर रहा है इसलिए उस तरीके की बात कर रहा है उनके भी तो बहुत सारे हैं विवे कनन पाउंडेशन है बहुत सारे किसी की जाच हुई क्या या किसी की जानकारी मिली कि हमने तो पिस्टी बार भी का था जो भी फॉंट शाएं कोंग्रेश के पास राजीव गांदी पाउंडेशन के है और या और भी अन्ड है उसकी आप सरकार जाच करें कॉंग्रेश पार्टी स्योग करें तो इसका फाइनल जो है इनका फाइनल आउटकम इसकी इंकम टैक्स की रिपोर्ट का आने दीजिए कॉंग्रेश पार्टी उसका जवाब हर मामले का जवाब देने के लिए पच्छब है और हम कहीं चे भी इदा उदर से चंदा हमारे पास नहीं आता है जो चंदा है वो सब भूप सब एकाउंट्स में है और वो सामने देखने को मिलेगा जी प्रभूसर देखिए पारूल जी है तो सबाइक तब आयकरवाद की जांस का मामला है और जांस खुलासा होगा उसमें थाबिस होगा लेकिन अभी जो रिपोर्ट आई है वो यह जरूर बता रही है कि कहीं ना कि कुछ पेंच है अब उसको लेकर फिरोज जी चुकी प्रवक्सा है और यह एक्यूज नहीं है फिरोज जी कमलाज जी पर आरोप लग रहा है उनके करीबियों पर आरोप लगए यदि वो तथ्थे देते हैं तो ऐसा लगेजा कि हां हूँ सही बात कर रहा है तो चुकि एक प्रवक्सा हो न आप फिलहाल कह सकते हैं लेकिन डोक्यमेंटेशन आप लोग सारवजनिक फिलहाल नहीं कर रहे हैं और अगर ऐसा है तो रिपोर्ट या फिर आयकर वभाग जो जाच कर रहा है उसके बाद आप लोगों को सारवजनिक कर देना चाहिए था यह हमारे दस्तावेज असा कोई आयकर वभाग की एक प्रक्रिया है वो नोटिस देखे जब भी आपना कि कॉंग्रेस ने यह किया है कॉंग्रेस ने वो किया है उस पहले नोटिस आने दीजिए रहा हमारे बास जब नोटिस आएगा हम उसकी पुरूरी स्क्रूट्नी कंपिलीट हो जाएगी स्क्रूट्नी कंपिलीट होने के बाद जो फाइनल जो भी वह नखते सामने आई जह अगे उस पर अगर भारती जनता पार्टी बोले तो ठीक बास समझ में आती भारती जनता पार्टी इसका तो जवाब नहीं देती, वो तो ये कहते हैं, सब्जी वाला भी भी मैप का इस्तिमाल करें, cashless transaction करें, और वो हजार के एक एक हजार दो दो हजार फान सो रुपे के जो कूपन उन्होंने दो हजार अठारा में बाके थे लोगों में, उसका क्या हुआ, किनकिल लोगों से उन्होंने चंदा लिया, इसका जवाब तो भारती जनता भार्टी देती नहीं है, कभी, उनको इसका भी जवाब देना चाहिए, और राइचे जल चन्ने पे चलता है, फिरोज जी, क्यों वो जवाब नहीं देते हैं, आपकी इस जवालों का भी जवाब लेंग अब इसको लेकर फिरोज सदीकी जी का भी कहना है, कि हमारे पास तो डॉक्यूमेंट है, जब आईकर वभाद हमसे मांगेगा तो हम दे देंगे, जल्दवाजी में बयान दिया गया है नरुतमिश्वा जी की तरफ से, आप क्या कहेंगे, उनके पास तो कोई रिपोर्ट आ आई होगी नहीं, आपके पास क्या रिपोर्ट है, वो जवाब दीगी है, ठीक है, मैं एक सेकेंड रुपनेगा, तो बोलने के तक आपको जवाब मिलेगा, आप 106 करोड के जो डॉक्यूमेंट्स हैं, उसको लेकर कॉंग्रेस बात नहीं कर रहे है, कि कहां है वो आप लोग जॉइनिंग फीस ले रहे थे, कॉंग्रेस कारे करता हों से, जिसके बाद इतना चंदाए खटा होगे, 106 करोड का जिस पर आईकर में भाग की नेजर पड़ गई, तो सवाल बहुत है सर, सुनने का थोड़ा से धैरे रखे, हाँ पवीन जी बोलिया, पारूल ज जेते तो आज तक निदे पाई तो पूरी कॉंग्रेस सन्नाचे में आ गई थी, और वही जवलपोर में तो इसका में एक शर्मा जी थे, उसमें किते से 200-300 करोड का पूरा हिसाब करताब हुआ था, वो पूरा प्रेचाप है, अगर इन सब बातों का ये कॉंग्रेस हम पू जाना से आता है, क्या मादधम था, कोई सी जायरी पकलाई थी, किसके मादधम से परीसे जाना था, कहां जाना था, कंग्रेस तब के सामने आगी बात, अब वो पात को हम पूरे खुल के बता रहे हैं, और ऐसा कोई हवा में प्रदेश का ग्रहमंती थोड़ी पूल रहा है, अब मैं नहीं बूला भी है, आपके पास जानकारी होता, आप सार्जनिक करिये ना उसको, आप तो करें हमके पास कोई रिखोर पाई होगी, हमसे एक सुच्छे करोड़ रुपा जाना था है, पर करोड़ रुपे निकले थे वे ड्राइवर साब इतनी कमाई करने लगे कि क करोड़ रुपे निकले हैं तो बाहर को दूम राइवर, आज तर देवसाब संपक्ति के मामले में उनकी उपर मुकत्मा चोदर जी नहीं हुआ, आप तो करवाई कीजे, दगोची है, बिसकुल कोई गर नहीं है, इसके बाद इनको बसा रहा है, आप तो पीन साल वाद या क्योंकि चाहता है, इसके बाद नहीं के जवाब दर्चकों के पास पहंचें, क्योंकि अंडियोप्राश होगा तो आप लोगों की बात नहीं पहुच पाईगा, एनर्जी वेस्ट होगी पस आपकी, प्रवीन जी जी चाहरोगा के गरवडाट है, आपकम टेश्या थीजा क चापाणा निंगला तो फूरी बात है मत कःऊए मुझसे तो पारूल जी जिसका भोलता जाओंगा अब ही इनके अचिने सर्मा गया चापाणा पाडा जवाब तो सारे चौगडा करू नगड निकले अचिनी शर्मा ने क्या मैं तो भार्ती जिनता पार्टी का कारे करता हू इसके आचापा पड़ा उसके आचापा पड़ा ये तो बात है इन पर आयकर वभाग करवाई करेगा ही लेकिन ये बताइए जो 106 करो रुपाय का जो आपने कहा कि हमारे हम चंदे लेते हैं सारी पॉलिटिकल पार्टिया चंदा लेती हैं उसके हिसाब से पेपर वग है वो भी हम आयकर वभाग के सामने रखेंगे लेकिन क्या सोला से लेकर उन्मिस तक इतना चंदा लिया कि 106 करोड हो गया और अब उसके दस्तावेज आप लोगों को दिखाने पड़ेंगे C2,017 में चुना हुए थे. हमारे सीपार मेंबर ही करोड और ज씨 ज़्यादा है 2,3 करोड से जढ़ा सीपार मेंबर है । जिनकी 100 रुपे पीस ली जाती है Bronze मेंबर को पतिस कारेकरणा लातिता बनाने होते है अकने से पांच रुपे ली जाती ए्ट तो तब दो सो रोपय तो एक ही इव सुपातर कार्धाल करता के हो से हैं हम empushy सफाथ कब करता क हो अब सब्सक्राइब करता के है olmak यह वह कंग्रेस तो लिद्भी जो permanent members है उनके पास तो हमारे पास जो भी हो सामने हैं और अगर 2016 से यह मामला चल रहा है, कारवाई तो कुछ हो नहीं रही है, फिर्व एफरेजल रिपोर्ट है, उस पर राज दीती हो रही है, कि इस सरकार में चाले 600 करोर का जो पार्टी ने इस समय लगता है, लेकिन इतना समय कि एक बर आके सरकार चली भी गई, तब भी अभी तक आप लोग के जहां चाल पूरी नहीं हो पाई, इसको लेकर आपकी टिपड़ी? करना हमारा उदेश यह भी नहीं है कि किसी को हम चो ठहरा है, यह तो आपने आप तरती है, कई बार तो यह इस तोटाज चलने वाली कारवाई है, जब उन्हों नहीं अच्छा, देखिए, इसको हमने कोई चुनाओ में 2019 में लोगता चुनाओ मने कोई मुदा तो नहीं बना करना था, और उसके जब यह लोग तो पुलिस है को उसको घ्यर, CISF की प्रिस आई थी, आएकर ठीटी रंगर ठाने में, इनके लोग करवाई नहीं करने दे रहे थे, इनके लोग करवाई नहीं करने दा रहे थे, ठाने वाले CISF पर लड़ाई हो गई थी, तब यह सरकार अच्विनी शर्म आप को क्यो मचाई थी, अगर वो हमारों कार करता था, उसमें क्यों लेकर दे रहे थे, अब आगे ये भी है, कि सवाल कॉंग्रेस ये भी कर रहे है प्रवीन जी, कि आप लोग बदली की भावना से कारवाई कर रहे हैं, ऐसा नहीं है कि आपकी यहां लो आजवन इसको देना ही पड़ती है, अच्विन सैव नी थी, उसके पूरे डाकुमेंट से, आज पहली बार मुझे कांग देनें, ये पदा-बदा कि करकार करता भी हम लोग चितने भी भी र מעट करों हैं, उनको दूस steων पार धोर मेंबर्शिप होती उसके बगए बेना सुपास रखे हमारे अग किसी को ना पदजी कारी बनाया जाता है ना उसको कोई टिकेट दिया जाता है पुरे देश को जो पार्टी ने लाइन में लगा दिया तो बिलगी परमान से और मोटबंदी की बता पाई कि सौर उक्टा काला बन कहां से पकड़ाया तो वो काला बन के कॉंग्रेस के दक्तर में पहुच गया है अपनी नाचानिया को पाने के लिगे चले चले एक लंबा वक्त चला आ रहा है 2016 से 2019 लेकिन इसे तो आतंगवादी हम लोग तो भारत का आतंगवादी जाके को मार के आते तो उनके अप संख्या मांगते हूं चले संख्यानी आपको बताईए नोट बंदी में किसा पैसा मिला आपने पूरे जेश को लाइन में लगा दिया चले नोट बंदी जेश को लेकर हम पहले भी डिसकुशन कर चुके हैं सवाल यह है कि 106 करोड रुपे का जो लेकर कॉंग्रेस अभी तक क्यों कोई प्रेस नहीं करते क्यों कोई डॉक्यमेंटेशन सामने नहीं रखते क्योंकि आरोप तो कॉंग्रेस पर ही लग रहे हैं फिरो सद्धिकी जी आपको भी इस मामले में जवाब देने पर मजबूर होना पड़ रहा है वो भी बगर किसी दस्तावेस के यह भी सच है फिलाल चुक्रिय जिनको लेकर नरुतम इश्राजी ने भी आरोप लगाया कि घजनभी से उनकी तुलना कर दी कि MP का पैसा लेकर आपने दिली में दे दिया महिला बालवेकास के कोपोशन के पैसे से राखुल गांधी का कोपोशन खत्म हो रहा था तमाम तरहें कि आरूप लेकिन यह जो माम समय के बाद भी कोई कारवाई क्यों नहीं हुए क्यों अभी तक इस मामले को हल कर कि यह नहीं बताया जा सका कि आखिर यह पैसा कहां से आया था और कहां गया था इस मामले में कॉंग्रस के चुछ है की पालिटिकल पार्टीज है चंदा लेती हैं उसका भी हम सारे पारोप हैं उसमें दूद का दूद पानी का पानी हो जाए लेकिन दाल में कुछ काला ही होगा तबी सिर्फ बाते हो रही है और अंदर की बात क्या है इसे बाहर नहीं लाया जा रहा है फिलाल मुझे दीजे जाज़त और खबरों के लिए आप देखते रही है नादी टीवी झाल मुझे झाल मुझे झाल झाल मुझे झाल मुझे झाल मुझे झाल के लिएज़त भरों ज सीर्य क mythologyần